हलो डिये स्टुड़ें वेलकम इन दे क्लास ओफ असम्डिटी फिजेक्स आज अपन टोफिक पढ़ेंगे उसका नाम है थेविनिन थ्योरम थेविनिन की प्रमे देखे पहले हमने पढ़ी अध्यारोपन पर्मे ठीक है उसके बाद आज अपन पढ़ेंगे थेविनिन पर्मे देखे थेविनिन पर में है बहुत सरल पर इसका स्टेटमेंट बहुत बढ़े है देखे किताब में स्टेटमेंट कुछ भी हो सकता है मैं यह नहीं कह रहा कि जो मैंने लिख आ है वो किताब के अकोर्डिंग है नहीं लेकिन हाँ है पूरा बराबरी जैसे माली जाना को चाहता तो किताब को देखे के सिद्धा लिख सकता था बट मैंने इसको अपनी वहासा में बनाए आप किताब समयच करना आपको बिल्कुल है जटिज मिलेगा ठीक है अब बन स्टार्ट करते हैं धेविनिन पर में क्या कहती है यह कहती है कि यदि आपके पास डी टर्मिनल क्या है एक जटिल परिपता है अर्थाथ दो टर्मिनल का एक आपके पास क्या है जटिल परिपता है ठीक है मतलब दो टर्मिनल का मतलब क्या हुआ कि वहां पर एक इंपुट होगा एक आउटपुट होगा टर्मिनल दिखाए देरे ठीक है अब दो टर्मिनलों में क्या बहुत शारे उर्जासे बाहर एक्जाम्पल के लिए समझा रहा हूं बस ठानसफारमर यह आपका जो बिजली विभाग है युआ उससे आगे भी बहूत सारी आला की सप्लाई अैंगा है उलाओ गए तो इसको आप क्या कर सकते हो प्रतिस तापिद कर सकते हो मतलब बात एगीड चाहिए आप ऐसे रखो या इसे रखो टाथ प्रतिस तापिज अप습니다 कर सकते हो जितने भी उडोत है इंदर उड़ा तो इसुझाइब कर दीजिए कि असम didnt अजन shines और्जा शूरोथ को किनकी उर्जा स्रोथ की आंतरिक पर्थिबादाओं से क्या कर दीजिए प्रति STARilot कर दीजिए और यह लगा दीजिए अब रहा ही उत्यक्तिजाएं लगाएं तो उसकी गितिन हो ठीक है उसक का मान कितना हो charging और प्र מagail को कहीं श्रोव कर लिया equivalent की वेलु कितने होगी दूसरी बात जेडिकुलेंट की वेलु कितने होगी तो जेडिकुलेंट की गा और किसमें चला जाएगा लोड के लिए माली जी यह आपका क्या है घर की आजाएगी आपके पास प्रूफ पहले जटिल था आपने एक सिंपल वैटरी लगाई उतना पट्रोद लगा के दो तार ले लिया और गर में क्या करते बस इतना सा ही है किसका थेविनिन पर्मे का स्टेटमेंट और यह प्रूफ हबएंगry अब अफ़न पढ़ेंगे थोरं के बाद ख़र्म का फूर्मड़ क्यासे होगा यह बात थोहरं बौलती है ऑब इसका अपन करेंगे प्रूफ प्रूफ के लिए हमने've the प्रूफ हमने लगाए क्या लगाया ऐ blij आप्पर यह बात लगा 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 रहता है तो यह जो सब्सक्राइब दे उस परिपत का ठीक है बताओ बैटरी और बैटरी का सब्सक्राइब पड़ते करैंव सब्सक्राइब यदि आपने पढ़ा हो टी तथा पाई जाल किसी भी जाल को सॉल करने के दो तरीके थे ना टी और पाई ती को स्टार यार डेल्टा भी बोलते हैं पंठीक है तो उसके तुरूपन क्या कर सकते हैं किसी भी सर्किट को रिप्लेंश कर सकते हैं तो यहां पर हमने क्या कर दिया कि जितने भी प्रतिरों थे उनको टी से देखो टी बन रहा है ना टी से क्या कर दिया जेड़वन जेड़टू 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 ने यहां पे क्या लगा लिया जेड इक्विलेंड लगा लिया फिर हमने क्या गड़ दिया आगे क्या लगा दिया जेड़ा लगा दिया अर्थाद गर्गा क्या लगा दिया प्रचिरोद लगा दिया अब देखिए प्रूफ के लिए तो प्रूफ के लिए देखिए यहां से जो धारा बैती है वो कितनी है I.S. कितनी है I.S. ठीक है ये I.S. जाएगी और सुचेगी कि आगे मेरे पास क्या है दो रास्ते हैं तो धारा का क्या होगा विबाजन होगा एक धारा जो लोड़ के लिए जा रही है उसको मैंने बोल दिया I.L. कि ये किसमे है सरेनिकरम में और सरेनिकरम में आप जानते हो धारा कामान क्या रहता है समान रहता है किताब वάλक कंफिजन करने के लिए I.L. को यहां पे लगा दिया बच्चे कंफिज हो जाते है सर आई-ल यहां पे लगा है तो Jet II में से IL कैसे भाइगी? है की नहीं? तो सिंपल सी बात है, ये दोनों किसमें है, स्रेहनी करम में, ये बहुत छोटी-छोटी बात थे हैं, ठीक है? और स्रेहनी करम में धारा का मान क्या रहता है? समान रहता है, ये लिख लीजए, यदि आप भूल जाते हो, तो धारा क्या रहती है समान रहती है, तो जितना IL किस पर होगा, उतना ही IL किस पर होगा? जड, L पर होगा, ठीक है? तो यहां से गई IL, बताओ, ISI, IL इसमें चलेगी, तो बच्ची कितनी? IS-IL किस में से जाएगी? जड, 3 में से जाएगी, कौन सी दारा? IS-IL, अब देखें, अब अपन को क्या करना है, प्रूफ करना है, इसके लिए अपन को क्या रहेगा? बस mathematical term क्या अगनी रहेगी? बताइए, यदि कोई मेरे से पुछे, IS का मान कितना होगा? IS का मान कितना होगा? तो IS है क्या? source से निकलने वाली current, इसको अपन IS मतलब S को replace कर दिया, किस से? source से, ठीक है? तो IS, V बराब और आई यार देन, आई बराबर कितना होगा? V upon R, V का मतलब कितना? बैटरी का, बैटरी का voltage upon R, आर मतलब यहां पर क्या होगा? परिनामी प्रतिरोद होगा, देखिए, ये दोनों किस में जुड़े होगे? स्रेनी करम में, तो इनका तो प्रतिरोद कैसे हो जाएगा? Z, S, प्लस कितना हो जाएगा? Z, यहां तक देखो जो बात समझाना चाहरा हूँ, मैं इस पूरे परिपत का क्या लेना चाहरा हूँ? तुले परतिरोद लेना चाहरा हूँ, तुले परतिरोद लेने के लिए क्या करना होगा? ये दोनों देखिए, किस में है? स्रेनी करम में, और ये दोनों किसमें आगे समानतर में और ये दोनों स्रेनी करम में तो देखिए ये तो सोल कर लिया हमने इस वाला पार्ट को सोल कर लिया क्यों न हमें इसको अलग से सोल कर लूँ इतने इतने पार्ट को कौन से कौन से पार्ट को देखिए परतिरो दोगे Z1, Z2, Z3 और Z1 बताईए यदि ये दोनों किसमें स्रेनी करम में इनको एक साथ जोड़ दूँ ठीक है? तो ये Z3 के साथ किसमें हो जाएंगे समानतर करम में समझ पारे हो इनको एक साथ जोड़ दिया फिर ऐसे देखा तो ये दोनों किसमें दिखाए देंगे समानतर करम में और समानतर करम में कैसे जोड़ते हैं? 1 upon R equals to 1 upon R1 plus 1 upon R2 1 upon R ये भी समझ लीजिए चोरम हाड बन जाती है यदि अपन को basic clear ना हो तो साथ साथ में हम आपको basic भी शिका रहा हो 1 upon R तो यहां से R की value कितनी आगी? यहां से R की value आगी R1 plus कितना आजाएगा? R2 upon में कितना हो जाएगा? सोरी यहां पर writing क्या हो रही है? खराब हो रही है R1, R2 हो गया अपन को R चीए ना तो R चीए इसके लिए क्या कर दीजिए? उल्टा कर दीजिए समानतर करम में कौन-कौन जुड़े वे है देखे सरी यह तो किसमें है? Z2 और ZL स्रेहनी करम में इनका क्या होगा? Z2 प्लस ZL तो देखे यहां पर R1 की जगा तो मैं क्या लिग दू? Z2 प्लस कितना हो जाएगा? ZL multiply में कितना हो जाएगा? R2 प्लस हो जाएगा आपके यहां पर Z2 प्लस ZL और प्लस हो जाएगा Z3 ठीक है? तो यह मैंने वेल्यू निकाली किसकी? यह मैंने वेल्यू लिकाली IS की किसकी वेल्यू निकाली? IS की वापिस कलियर करें देखे यह था स्रेहनी करम जोड के एक प्रतिरोद बना लिए फिर देखा कि यह इसके साथ क्या है? समानतर करम में समानतर करम में कैसे जूरता है? ऐसे जूरता है तो बस R1 अब नेट प्रतिरोद कितना होगा? Z2 प्लस Z डल यह लिजे R1 R2 उपॉन R1 प्लस R2 ठीक है अब मैंने लिका लिकिस की वेल्यू IS की आपको दिखाई तो दे रहे हैं ना फिर अपने निकालेंगे किस की वेल्यू वोल्टेज डिवाइडर से हाँ यह आपको दिखाई दे रहे हैं अब देखिए आगे यहाँ से IS की वेल्यू अब देखिए एक बात बताईए समानतर करम में वोल्ट अता देखिए वोल्ट अता मैं बात कर रहा हूँ क्यों और क्यों वोल्ट अता की ठीक हो जाएगी समानतर करम में वोल्ट अता क्या रहती है समान रहती क्या रहती है समान रहती है देखिए यदि मैं वोल्टेज की बात करूँ, तो यहां पर, सोरी, थोड़े गले में प्रोब्लम है, पुर्टूरा गले करूँगा, देखिए, यहां की वोल्टेज था और यहां की वोल्टेज था क्या होगी बराबर, यदि यह किसमें समांतर करम में हैं, और अभी अभी प्लाइ आर, आर कितना होगा, जेड बराबर हो जाएगा, किस से बराबर हो जाएगा, यहां की धारा और गल्ट था पे, यहां की धारा कितनी है, आई, एल, और यहां का प्रतिरोध कितना है, स्रेनी करम में, कितना हो जाएगा, जेड टू, प्लस कितना हो जाएगा, जेड की value जट से निकाल देंगे कैसे इसको इसके बटे में लेके जाओ तो ये लीजिए I L की value कितने निकल गई I L की value निकल गई I S minus I L I S minus कितना I L और multiply कितना हो जाएगा multiply किसी से होगा multiply होगा Z 3 से किसे होगा Z 3 से upon में कितना रह जाएगा upon में रह जाएगा Z 2 प्लस कितना रह जाएगा Z अब देखिए हमने value निकाल लखी है किसकी I S की देखिए कहां पर निकाली यहां पर तो I S का मांद समिकरन इसको आप एक A बोल रहे हो तो इसको आप बोल दीजिए equation small B I S का मांद समिकरन B में रखने पर जब आप value निकालोगे I L की तो I L की value आएगी इस हिसाब से आपको मेत है घर पे अराम से सोरू कर लेना चाहता तो करवा सकता था आप बोल भी हो जाते है और बहुत लंबा वीडियो हो जाता ठीक है मैंने solve करके value निकाल ली ठीक है अब देखिए जब मैंने इसको द्यान से देखा कौन चीक्वेशन लोड दारा काम पे जाएगी यहां पे जाएगी ठीक है उसमें जो दारा बहरी यहां वो कौन ची थी आई-एस थी इसका मतलब सोर्स दारा के बराबर आ रहा है इसका मतलब काम सही है ठीक है मतलब जो ठीक है फिर मैंने देखा कि जेड उक्यूलेंट निकालता हूं कब जब मैंने जेडल नहीं लगाता तो बताओ जेडल मां यद 3 आना चाहिए जेड़ वन आना चाहिए आ रहे है जेड़ टू आना चाहिए आ तो यहां से हमने देखा कि थेविनिंपर में जो भी बात बोलती है वह बात क्या है सही है इसका मतलब किसी भी दी टर्मिनल जाल को अब आप क्या कर सकते हो रिपलेस कर सकते हो सिंप्ली रिपलेस मतलब एक बैटरी है उसके साथ आपने जैड इक्विलेंट लगा दिया और उसकी सप्लाइ किसमें देदी जेड आल में जाओ ठीक है तो यह थी ठरम कुण सी ठेवनिन पर में अब नेक्स जो ठरम पढ़ेंगे उसका ना होगा नोटन लेकिन वो आज नहीं नेक्स वीडियो में पढ़ेंगे I hope यह आपको वीडियो पसंद आया हो, हिदिये वीडियो पसंद आया हो, तो like कीजिए, share कीजिए, ज्यादा से ज्यादा, like नहीं हो, तो भी कोई बात नहीं है, हमें like से मतलब नहीं है, हमें मतलब है, किसी भी जरूरतमन स्टुडेंट के तक क्या पहुंच सके, वीडियो पह कमेंट सेशन में कमेंट करके ज़रूर बताना नेक्स दो नोटन पर में होगी ठीक है और फिर भी यदि आपको कोई प्रीवेस टोपिक में डाउट रहे गया हूँ तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो या कोई इलेक्टोनिक्स का इसा टोपिक पूछ ना हो जो हमारी एमडिय इस युनिवर्सिटी से डिलेट करता हो तो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हो अगें ठेंक्स पर दिस वीडियो वोचिंग थैंक यू सुट्रेंट देखें सुट्रेंट यहां से हमने बात की कि आई एल के अपन क्या गरेंगे वेल्यू निकालेंगे और किसमें रख देंगे आई एल के वेल्यू निकालेंगे आई एस की वेल्यू रखके सर एक प्रोब्लम हो गई यहां पर जब I L के बराबर I S माइनिस I L यहां पर भी तो आ रहा है न तो I L तो सेपरेट हुआ है नहीं न यहां पर रख भी दीजिए I S की वेलू लेकिन I L इस तरफ भी आ जाएगा तो इस ट्रम में क्या आएगा फिर I L भी आएगा तो I L की सेप सेपरेट वेलू बनाने के लिए अपन क्या करें सेपरेट वेलू एक वार चाहो तो आप इसका स्क्रिन शोट ले लिजिए ताकि पूरी की पूरी ठेविनिन ठेवर्म आपके A की बर्ड पे ठीक है अब देखिए अब अपन क्या करेंगे हमको वेलू बनानी है किसकी I L की आई एल की वेलू कैसे बनाई की सोरी यह बोर्ड गिला हो जाता है सद्यों में और फिर क्या मार्कर भी नहीं चलता इसको दो से तीन वार साफ करना परता है देखिए अपन को सेपरेट वेलू बनानी है I L की कैसे बनाई तो बना अभी भी यह साफ नहीं हो है देखिए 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 बन जाएगे यह लिए अब देखिए आई एल अपन कितना हो जाएगा आई एस और माइनस कितना हो जाएगा आई एल और वेल्यू कितनी बनेगी वेल्यू बनेगी जेड थ्री वेल्यू बनेगी जेड थ्री अपन जेड टू प्लस कितना हो ज एपस्प्लें करें इसको उल्टा करोगे इस माइनस क्या हो जाएगा इल हो जाएगा अपोन में कितना जाएगा ऑफिर क्या जाएगा जब कितना हो जाएगा जट्टू प्लैस अब सेप्रेट divide कीजिए separate divide करेंगे तो ये तो इसके बिटे में चला जाएगा simply बोले तो ना और यहां पर क्या जाएगा minus 1 ठीक है ये minus 1 सुंदर सा उठके यहां पड़ जाएगा तो यहां पर कितना हो जाएगा plus 1 हो जाएगा ठीक है अब बताओ I L की value चाहिए तो क्या करें आप बताओ आप बोड को देख रहे हो आपको समझ में आ रहा होगा अब ये दिकोई मेरे को बोले कि value निकालने है किसकी I L की तो कैसे निकालेंगे सर अब तो clear हो गया ना I L की value निकालने के लिए यहां पर I L लिखिए और देखिए यह उस तरफ चला जाएगा पहले इसको solve भी करो सकते पहले इसको solve करो यहां पर उपर आएगा तो यहां पर plus हो जाएगा Z2 प्लस कितना हो जाएगा ZL हो जाएगा ठीक है क्योंकि plus run था ना उपर से लगुतम लेते solve करते तो अब यह दी अपन आई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई-ई- स्वाल कर सकते हैं ठीक है आप चाहते तो यह कर सकते थे पर मेरा मंद था कि यह भी क्लियर करवा देए अगें ठेंक्स फर वचिंग दिस वीडियो इस वीडियो से रिलेटिव आपको कोई भी क्यूरी तुद्धा कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्षन में कमेंट करके पुसक्ते हैं थैंक्स फर इस वीडियो वचिंग